12 सितंबर 1996 में मैंगलो राश्रम से गुर्देव का 66 ग्यान पत्र है शीर्षक है अच्छी तरह से पका हुआ पात्र गुर्देव कहते हैं यदि तुम एक अदपके पात्र में पानी डालोगे तो पात्र खराब हो जाएगा और पानी भी बरबाद हो जाएगा और अगर पात्र अच्छी तरह से पका हुआ और मजबूत है तो इसमें पानी भरा जा सकेगा तब चाहे तुम पानी को पात्र में डालो या पात्र को पानी में उसी साम सत्संग के दौरान एक भक्त ने गुर्देव को हाथ से बना हुआ एक सुन्दर पात्र भेट किया दूसरे किसी भक्त ने गुलाब का एक गुलदस्ता दिया गुलदस्ते को पात्र में रखते हुए गुर्देव बोले यदि पात्र अच्छी तरह से पका हुआ है तो वो फूलों को थामे रखेगा तब ही गुर्देव को मिठाई भेंट की गई तो उन्होंने जोड़ा ज अब गुर्देव ने समापन किया कि यह आज का संदेश है जै गुर्देव